बहादुरगर नाम के शेहर में एक बेहत पुराना घर था। उस घर को सब लोग भूतिया और अप्शकुनी कहते थे, क्योंकि जो भी वहां रहने आता उनकी किसी न किसी कारण से मृत्यू हो जाती। इसलिए वो घर खरीदने के लिए कोई भी तियार नहीं होता था। एक बार विजय नाम के शक्स ने उस घर को बहुत ही सस्ते दाम में खरीद लेता है और अपने बेटे मोनु के साथ सारा सामान लेकर वहां रहने आ जाता है। घर में शिफ्ट होने के एक से दो दिन में ही विजय को अपने आसपास अजीबोगरीब घटनाएं घटित होने का एहसास होने लगा। पहले तो वह इसे नजर अंदाज करता रहा लेकिन जब उसे घर में किसी की मौजूदगी का एहसास होने लगा तो वह सतर्क हो गया। एक दिन मोनू दोड़ता हुआ विजय के पास आया और कहने लगा कि वाश्रूम में पानी अचानक बंध हो गया और उसने वहां सफेद कपड़े में एक औरत को देखा। इतना कहते-खते मोनू अचानक चुप हो गया और विजय की ओर उंगली दिखाते हुए कहने लगा पापा वो औरत आपके पीछे खड़ी है इतना कहकर मोनू ने डर से चीखने लगा। विजय मोनू को गोद में उठा कर उसी वक्त घर से बाहर निकल गया। मोनू बहुत सेहम गया था तो उसका डर भगाने के लिए विजय ने उसके लिए एक कुट्ता खरीदा और उसे साथ लेकर तीनों घर वापस आ गए। एक रात बहुत तेज बरसात में जब अचानक घर की बिजली चली गई। विजय ने घर से ज़ांक कर देखा तो आसपास के सभी घरों में बिजली थी सिवाए उनके घर के तो उसे लगा की जरूर पावर सप्लाई में कुछ गरबड़ी हुई होगी। इतने में विजय को मोनू के जोर से चिलाने की आवाज आती है। विजय दौड़ता हुआ टौर्च लेकर उसके पास जाता है। मोनू को दोबारा से घर में वह औरत दिखाई देती है। मोनू को सहमा देखकर विजय उसे अपने साथ बिजली ठीक करने के लिए पावर हाउस ले जाता है। उनका कुत्ता भी यहां वहा देखते हुए जोर-जोर से भौंकने लगता है। विजय को आभास होता है कि कोई उनके पीछे-पीछे आ रहा है। पावर हाउस का दर्वाजा खोलते ही विजय को सामने एक लाश दिखाई देती है। लाश देखकर मोनू भी डर के मारे चिलाने लगता है। विजय अपने बेटे को लेकर तुरंद दर्वाजा खोल कर घर से बाहर भागने की कोशिश करने लगता है। घर से बाहर निकलते हुए अचानक विजय का पाव दर्वाजे के पास बनी लकडियों की सीडियों में फंस जाता और बहुत कोशिश करने पर भी वह पाव बाहर नहीं निकाल पाता। मोनु अपने पापा को बाहर खींचने की कोशिश करता है लेकिन काफी प्रयास करने पर भी वह विजय को बाहर नहीं निकाल पाता। कोई उपाए न सुझने पर मोनु अपने कुट्टे को लेकर वापस घर के अंदर चला जाता है और दर्वाजा खुद बखुद बंध हो जाता है। कुछ दिन बाद विजय बिजली की लाइन को ठीक करने के लिए एक इलेक्ट्रिशियन को बुलाता है लेकिन घर में दाखिल होने से पहले ही वह दर्वाजे से ही उल्टे पैर भाग जाता है। कुछ बंध हो जाता है। कुछ बंध हो जाता है। कुछ बंध हो जाता है।